ये हमारा आज का question, solve the following set of simultaneous equation. ये है लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल का क्वेश्चन क्लास नाइन्थ मैथ्स का। और क्वेश्चन देखो क्या दिया, three x minus five y is equal to sixteen x minus three y is equal to eight. और क्वेश्चन में ये हमको एक्स और वाई फाइंड आउट करना पड़ता है। तो यहाँ पर सबसे पहले दो रूल यहाँ पर सेटिस्फाई करना पड़ेगा। ये है पहली इक्वेशन, ये है सेकंड इक्वेशन। दो रूल आपको यहाँ पर सेटिस्फाई करना पड़ेगा, वो दो रूल सेटिस्फाई हो गया तो फिर कैलकुलेशन के हिसाब से आपको आंसर मिल जाएगा। वो दो, दो रूल क्या है? पहला रूल ये, पहला रूल ये है कि अगर आपके पास जो वेरिएबल है, ये एक्स वेरिएबल है, ये वाई वेरिएबल है, दोनों इक्वेशन का एक्स वेरिएबल है, दोनों इक्वेशन का वाई वेरिएबल है, तो दोनों में से कोई भी एक वेरिएबल के साथ जो नंबर आता है जिसको हम कोएफिशिएंट कहते हैं वो सेम होना चाहिए। पहला रूल ये है, या तो एक्स के साथ वाले नंबर दोनों सेम होना चाहिए या तो वाई के साथ वाले नंबर दोनों सेम होना चाहिए। अब आप देखो एक्स के साथ वाले नंबर यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे कुछ नहीं है, मतलब वन, दोनों सेम नहीं है। वाई के साथ वाले यहाँ फाइव है, यहाँ थ्री है, यहाँ भी सेम नहीं है। तो अब क्या करना है, तो पहला रूल को हम लोग को पहले करना पड़ेगा, इसका मतलब दोनों को सेम करना पड़ेगा। या तो एक्स एक, या तो दोनों एक्स के नंबर सेम करो या तो दोनों वाई के नंबर सेम करो। अब मुझे आप बताओ क्या नंबर सेम करना है। देखो मैं आपको बताता हूँ, वाई के नंबर है फाइव और थ्री, फाइव और थ्री दोनों सेम टेबल में नहीं आते, तो अगर इसको सेम करना पड़ेगा तो दोनों इक्वेशन को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको किसी ना किसी नंबर से। वो क्या नंबर से करना पड़ेगा मैं बताऊंगा। लेकिन x के नंबर एक है वन और थ्री, वन और थ्री दोनों सेम टेबल में आते हैं। वन के टेबल में वन भी आएगा और वन के टेबल में थ्री भी आएगा, तो ये इजी रहेगा आपको सॉल्व करना। तो क्या करो, अभी देखो वन और थ्री में अब हमने चूज कर लिया कि हमको x को सेम करना है। वन और थ्री में छोटा कौन सा है, वन, तो वन को थ्री के जैसा बनाएंगे। कैसे करेंगे, यहाँ पे सिर्फ मल्टीप्लाई होता है, मतलब आपको वन को ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करना है कि आपका आंसर थ्री आए, ताकि वो दोनों सेम हो जाए। तो, तो वन को किससे आप मल्टीप्लाई करोगे ताकि आंसर थ्री आएगा, वन को किससे मल्टीप्लाई करोगे, थ्री से, वन थ्री से थ्री। तो आपको क्या करना है, पूरी इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई करना है। वन जिस इक्वेशन में उस इक्वेशन को, पूरी इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई करना है, क्योंकि ये मैथ्स का रूल है। आप सिर्फ एक नंबर को एक टर्म्स को नहीं कर सकते, आपको पूरी इक्वेशन को सॉल्व करना पड़ेगा। ठीक है, हाँ चलो अब करते हैं हम लोग। पहली वाली इक्वेशन में तो कुछ चेंज नहीं है तो उसको वैसा का वैसा नीचे उतारो। दूसरी इक्वेशन देखो, one x multiply by three, three x हो जाएगा, minus three multiply by three nine, और ये वाई नाइन वाई हो जाएगा, eight multiply by three twenty four. ये हो गया चेंज, ये हो गया चेंज आपकी सेकंड इक्वेशन। अब फर्स्ट रूल यहाँ पे सेटिस्फाई होता है। सेकंड रूल क्या है, अब सेकंड रूल ये है कि जो नंबर सेम हो गए उनकी साइन अलग अलग होना चाहिए, मतलब एक प्लस में तो एक माइनस में। थ्री आपका है प्लस में, कुछ नहीं आगे मतलब प्लस, ये वाला थ्री के आगे भी कुछ नहीं मतलब प्लस, दोनों की साइन क्या है, सेम है, अलग अलग होनी चाहिए, तो अब अलग अलग करना पड़ेगा। पहली वाली इक्वेशन वैसे के वैसे नीचे उतारो, दूसरी इक्वेशन के साइन चेंज कर दो, थ्री का प्लस है तो माइनस कर दो, नाइन का माइनस है तो प्लस कर दो, ट्वेंटी फोर का प्लस है तो माइनस कर दो। अब देखो इसका प्लस है इसका माइनस है, मतलब दोनों की साइन चेंज हो गई, नंबर सेम है, कट हो जाएगा, थ्री माइनस थ्री कट हो जाएगा। अब ये दोनों को सॉल्व करो, plus nine minus five, nine में से फाइव गया फोर बचा, और ये वाई बड़े की साइन प्लस तो प्लस में ही रहेगा, सिक्सटीन माइनस ट्वेंटी फोर, बड़े में से छोटा माइनस करो, twenty four minus sixteen eight हो जाएगा, बड़े की साइन माइनस, ठीक है। हाँ, अब आपका आंसर इक्वेशन हो गया four y is equal to minus eight. Y के साथ जो नंबर है उससे दोनों तरफ डिवाइड कर दो, फोर फोर कैंसिल, आपके पास बच रहा है वाई, फोर वन ज़ा फोर टू ज़ा, आपके पास बच रहा है माइनस टू। वाई की वैल्यू क्या हो गई, माइनस टू, वाई की वैल्यू निकल गई। अब निकालना है एक्स की वैल्यू, कैसे निकालोगे, पहली वाली इक्वेशन ले लो, ठीक है, या दूसरी वाली ले लो, जो आपको पटे। मैं पहली ले लेता हूँ, three x minus five y is equal to sixteen. इसमें वाई की वैल्यू पुट कर दो, three x minus five, y की वैल्यू क्या है माइनस टू, ब्रैकेट में लिखो is equal to sixteen. Three x वैसा का वैसा, फाइव और टू को मल्टीप्लाई करो, फाइव टू ज़ा टेन, माइनस माइनस प्लस। अब टेन को उधर लेकर जाओ, टेन नंबर है, ये भी नंबर है, नंबर को एक साइड ले लो, तो थ्री एक्स वैसा का वैसा, सिक्सटीन वैसा का वैसा, टेन उधर जाके माइनस हो जाएगा, सिक्सटीन माइनस टेन कितना होता है, सिक्स होता है, ठीक है। अब आपको एक्स निकालना है, एक्स के साथ कौन सा नंबर है, थ्री, दोनों तरफ थ्री से डिवाइड करो जैसे हमने यहाँ पर किए थे, तो थ्री और थ्री कैंसिल हो जाएगा, आपके पास बचा एक्स, थ्री के टेबल में सिक्स कितने पे आता है, टू पे, एक्स की वैल्यू क्या आ गई टू, एक्स की वैल्यू टू, वाई की वैल्यू माइनस टू, तो आपको एक्स कॉमा वाई मिल गया है two comma minus two, x two y minus two, ये आपका फाइनल आंसर है।